नमस्कार, कैसे हैं आप? आप हमारे पॉडकास्ट को, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं कि नहीं? क्योंकि हम इस पॉडकास्ट पे ऐसे व्यक्ति ला रहे हैं जो बहुत बड़े हैं अपने कामों से, अपने सोच से। तो इस बार हम ऐसे व्यक्ति को लाए हैं जिन्होंने कोविड के समय, दो साल पहले जो कोविड हुआ था, हम सब उसी से गुजरे हैं। वक्त रुक सा गया था, डिप्रेशन सा हो गया था। ऐसे वक्त में हमारे मेहमान Jagdish kadam, इन्होंने अपने साथियों के साथ ऐसा काम किया है जो Guinness book of world record में दर्ज हुआ कोविड के समय। और उन्होंने ऐसे कई काम किए हैं जो बहुत प्रेरणादायी है। तो उनके कामों के बारे में, उनके बारे में हम जानेंगे इस पॉडकास्ट में। लगे रहिए। जगदीश जी, आप हमारे Bade Aam इस पॉडकास्ट पे आए, इसका बड़ा आनंद है हमें, क्योंकि हम सब जानते हैं कि आपने इतना बड़ा मतलब काम किया, इतने बड़े-बड़े काम किए हैं। उसमें से एक सबसे बड़ा काम है जो अब तो जग जाहिर है, लेकिन फिर भी हम उसको फिर दोहराना चाहेंगे हमारे पॉडकास्ट में, कि आपने Guinness book of world record में आपने एक बड़ा पराक्रम किया है। और वो एक क्या कहते हैं, एक पूरा highway आपने बनाया था शायद पाँच दिन में, साढ़े चार दिन में, राइट।
साढ़े चार दिन में।
तो इंफ्रा में तो बहुत लोग काम करते हैं, बड़े-बड़े बिजनेसेस हैं, बड़े-बड़े कंपनियां हैं, और आपने ये जो वंडर आपने करके दिखाया वो कैसे किया, और ये आपको क्यों ऐसा, मतलब आप क्या ऐसा क्यों लगा कि आपको ये करना चाहिए था?
सही है, आपने ये कहा कि ये भारत के अंदर पहली बार इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर के highway में, स्पेशली रोड बनाने वाले क्षेत्र के अंदर पहली बार 75 साल में Guinness World Record हो पाया।
हम्म,
उसका कारण मैं जब सोचता हूँ तो मैंने सिविल इंजीनियरिंग करी, तो 1986 में जब सिविल इंजीनियरिंग करी उसके बाद मैं इंफ्रास्ट्रक्चर, पायाभूत सुविधा के क्षेत्र में आ गया।
और ये क्षेत्र में रुचि रखने वाला मैं मैं हमेशा ये पक्का समझता हूँ कि अगर किसी भी क्षेत्र में आपको काम करना है तो दो चीज़ें होनी चाहिए। एक, आपको रुचि होनी चाहिए, पैशंस, और दूसरा परसिवरेंस।
जी, passion होना चाहिए। <laughs>
<laughs> जब तक वो नहीं होता है, जब तक आप उसको अचीव नहीं कर पाते हो, तब तक उसके पीछे रहो।
जी,
और बस ये हम लोग ऐसी इतनी बड़ी कंपनी नहीं है हमारी Rajpath इंफ्राकॉन प्राइवेट लिमिटेड, और मैं उसका अध्यक्ष हूँ। मैंने उसकी स्थापना <laughs> वो तो है, वो रखा मैंने।
लेकिन महत्वाकांक्षाएं बड़ी हैं। <laughs>
और
लेकिन मेरे ख्याल से उस समय बैकग्राउंड भी ऐसा था, मेरे ख्याल से कोविड का बैकग्राउंड था जो थोड़ा सा बहुत सारा लोग उदास थे, नेगेटिव थे, थोड़ी सी थोड़ा सा उत्साह कम हो गया था, वो शायद उस बैकग्राउंड में उसके बाद आपने ये किया है, तो इसका भी तो शायद कुछ कारण होगा।
हाँ सही है, हाँ उसका उसका कारण है। कारण जो आपने कहा है वही कारण था। कोविड के अंदर सिर्फ देश में नहीं, पूरे दुनिया भर में इस तरीके से बदलाव आ गया, और हम, मैं तो समझता हूँ हम अपने को अच्छी तरीके से समझ पाए, क्योंकि आज की ज़िंदगी, मैं आज बात कर रहा हूँ, कल क्या होगा, नेक्स्ट मोमेंट क्या होगा पता नहीं।
हम्म हम्म। ये एहसास कोविड में ज़्यादा हुआ, मेरे ख्याल से सबको ये हुआ था कि हम तो बहुत टेकन फॉर ग्रांटेड।
तो हुआ था, सबको हुआ। मैं कोविड में मैं कोविड में हॉस्पिटलाइज था। मैं पहले दिन जब ऑक्सीजन के साथ हॉस्पिटल में वहाँ एडमिट हो गया, पहले ही दिन मैंने सोच लिया अब यहाँ कुछ नहीं कर पाऊँगा मैं, बस डॉक्टर आएंगे, वो इंजेक्शन दे देंगे, गोलियाँ दे देंगी, मेडिसिन्स, और मुझे उनको फॉलो करना है, जो वो कहते हैं वो करना है। लेकिन ऐसे अगर हम चुप बैठे यहाँ हफ्ता दे, दस दिन, पंद्रह दिन, तो मेरी मानसिकता जो है ना वो और डीमोरलाइज होती जाएगी। इसलिए मैंने पहले ही दिन सोचा और बस मन में विचार आ गया कि ऐसा कुछ पढ़ते हैं कि जिससे कुछ जान में जाना है।
हम्म ओके।
और बस सामने छत्रपति शिवाजी महाराज का शिवचरित्र, तो बाबा साहब पुरंदरे जी का जो दो अध्याय है शिवचरित्र के, साढ़े नौ सौ पेजेस का वो दो अध्याय है।
सो बाबा साहेब पुरंदरे, जो शायद हिंदी भाषी को मालूम नहीं हो, उनके बारे में हम बताएं थोड़ा सा कि जो बड़े हमारे इतिहास तज्ञ हैं, जिन्होंने इतना शिवाजी महाराज और उनके सारा एरा को इतना जिया है, सिर्फ पढ़ा नहीं है, सिर्फ रिसर्च नहीं किया, वो जिया है।
सही है,
और बहुत लोगों को क्या कहते हैं, वो स्पिरिट उनमें शिव महाराज का जो स्पिरिट उन्होंने हमेशा रखा है अपने में, प्लीज़ आगे बताइए, तो उनके साथ कैसे आपका संपर्क हुआ? हाँ, तो आप ये पढ़ रहे थे शिव चरित्र?
हाँ नहीं, वो बाबा साहब ने, आपने जैसे कहा ना, बाबा साहब एक ही अगर सेंटेंस में कहना चाहें तो स्वामी विवेकानंद जी ने जैसे लिख कर रखा है, कह कर रखा है कि ज़िंदगी में आपका जन्म होता है, ज़िंदगी जीते हो तो आपने ऐसा कुछ करना चाहिए कि वन लाइफ वन मिशन, एक जीवन एक ध्येय।
हम्म।
और हुबेहूब हंड्रेड परसेंट सेंट परसेंट बाबा साहब ने वो फॉलो किया।
हम्म।
कैसे? अपनी निन्यानवे आयु वर्ष की पूरी ज़िंदगी में उन्होंने सिर्फ एक ही ध्येय ध्येय रखा जीवन के अंदर, छत्रपति शिवाजी महाराज, उनका जीवन, उनका चरित्र, उनका प्रचार और प्रसार, और बस एक जीवन एक ध्येय, ऐसा ही उन्होंने काम किया और शिवचरित्र अपने सामने आ गया।
हम्म। जी।
तो वो जो है उनका पढ़ा लिखा हुआ वो शिवचरित्र मैंने पढ़ने के लिए लिया।
आप जब कोविड में जब हॉस्पिटलाइज थे।
हॉस्पिटलाइज था मैं तब, और उन छः दिनों के अंदर पूरा शिवचरित्र पढ़ के मेरा पूरा हो गया।
ओके।
उसके पहले भी दो तीन बार मैंने पढ़ा था, लेकिन उससे जो ऊर्जा मिल गई ना, मैं आपको बताऊँ, उसके बाहर आने के बाद ऐसा अलग ही कोई सोच मन में आने लगी।
एक जुनून, एक जुनून सा आ गया कि आप हम्म।
आगे कोविड, हाँ, जुनून सा आ गया। आगे कोविड तो चलता रहा।
हम्म।
कोविड मुझे याद भी है साल वो 2020 सितंबर में मैं एडमिट था, एक अक्टूबर डिस्चार्ज हो गया, बाहर आ गया।
ओके। जी।
इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट का मेरा काम चल रहा था, 1200 लोग मेरे कंपनी में काम कर रहे हैं, तो उनकी जिम्मेदारी मेरे ऊपर थी।
जी।
तो जैसे ही दिन ब दिन आगे चलते गए तो सेकंड कोविड स्ट्रेन जब आ गया, वो था जनवरी 2021 से लेके अप्रैल 2021 तक, और उसमें हर एक के बारे में हुआ कि अपने नज़दीकी लोग चल बसे, कोई रिश्तेदार, कोई किसी का दर्द, बहुत ही डिप्रेसिंग था।
हम्म। जी। पर ज़्यादा ही डिप्रेसिंग था वो।
और मैं ही आदमी हूँ, तो उस डिप्रेशन के काल में जो हुआ, इतना व्यथित हुआ मैं, डीमोरलाइज हो गया।
हम्म।
मेरे साथ मेरी पूरी राजपथ की टीम डीमोरलाइज हो गई। मैं आपको बताऊं कि एक तो वक्त आ, ऐसा आ गया था फरवरी 2021 में कि मैं सोचने लगा कि मेरे ज़िंदगी का क्या, मैंने कि मैं ज़िंदा रह पाऊँगा या नहीं, यहाँ तक सोच मेरे मन में आ रही थी।
हम्म। हम्म।
लेकिन दूसरी बार दूसरी साइड में मैंने एक बात मन में रखी, 1200 लोगों का परिवार, उनकी जिम्मेदारी मेरे ऊपर है, मेरा परिवार उसकी जिम्मेदारी मेरे ऊपर है। मैंने लोगों को पूछा, मेरे साथी जो है इंडस्ट्री में काम करने वाले, आपकी क्या स्थिति है आज इस कोविड के अंदर?
हम्म।
जब उन्होंने जान लिया मेरी स्थिति तो उन्होंने मुझे बताया, जगदीश आपकी जो स्थिति है वही हमारी है। और बस मैंने मन में विचार किया, सोच बदलो दुनिया बदलेगी।
हम्म।
और इसीलिए मैंने ये सोचा, मार्च और अप्रैल 2021 उस महीनों में मैंने उन दिनों में बहुत सोचा और तय कर लिया, ऐसा कुछ काम करके हम दिखा दे कि वो निगेटिव मेंटेलिटी यानी वो नकारात्मकता पूरी दुनिया में फैली हुई थी, उसके ऊपर सकारात्मक दृष्टिकोण रख के ऐसा कुछ काम करके दिखाया हमारे क्षेत्र में, इंफ्रास्ट्रक्चर क्षेत्र में, ताकि दुनिया को हम कह सकेंगे हमने ये काम करके दिखाया। सकारात्मक दृष्टिकोण से आप निगेटिविटी निकाल सकते हो और हमने ये इंफ्रास्ट्रक्चर में किया, आप आपके इंफ्रास्ट्रक्चर या कोई भी क्षेत्र हो उसमें करिएगा।
तो मतलब हाँ, तो उस समय आपको एहसास हुआ कि दवा ववा तो दुआ तो चलती रहेगी, लेकिन यहाँ से कुछ बदलना ज़रूरी है।
हाँ, माइंड is everything.
तो ये आपने कर दिखाया। तो अब ये बताइए कैसे कर दिखाया, ये क्या मतलब गजब कैसे किया आपने?
तो उसमें फिर हमने क्या सोचा तब कि कुछ ऐसा काम करके दिखाया तो क्या करें, तो इंफ्रास्ट्रक्चर क्षेत्र में काम कर रहे हैं, तो इंफ्रास्ट्रक्चर क्षेत्र में रोड्स, हाईवेज का काम हम करते हैं।
जी।
तो हाईवे के अंदर ऐसा कोई एक रिकॉर्ड बनाए ताकि हमारे लोगों को भी ऐसा लगे, मुझे भी ऐसा लगे कि कुछ करके दिखा दिया।
हाँ।
तो लोगों के साथ मैं बात करते गया, मेरे लोगों के साथ, और उन्हीं से वो आना था मुझे। मैंने अगर बता दिया as a leader, as a CMD, as a chairman, तो वो फॉलो करेंगे, मुझे उसकी चिंता नहीं थी। लेकिन उनकी मन से आना चाहिए था ताकि उन्होंने वो जिम्मेदारी उठानी चाहिए। वो बस वो स्थिति वहाँ तक मैंने ला के रख दी। मीटिंग लेते रहा। एक मीटिंग में साइट के साइट के मेरे लोगों ने मुझे कहा कि सर फिर ऐसा करेंगे, ऐसा कुछ करके दिखाएं दुनिया को कि दुनिया देखते रह जाए और ये जो नकारात्मकता है ना वो भी निकल जाए। मैंने बोला क्या?
हम्म।
बोले वर्ल्ड रिकॉर्ड करेंगे। मैंने बोला क्या वर्ल्ड रिकॉर्ड करना है रोड के अंदर? मैं पूरी तैयारी के साथ उनके साथ बैठा था, तो वो सवाल उनकी तरफ से आ गया, सब आज तक का वर्ल्ड रिकॉर्ड क्या है एक दिन के अंदर रोड बनाने का। मैंने बोला कि 25.54 kilometre single lane bituminous concrete, वो तोड़ेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
देखो आसान नहीं है, बहुत मुश्किल है, लेकिन अगर करना चाहते हो तो मैं आपके साथ हूँ।
हम्म। हम्म।
मैं कर रहा हूँ और आप मेरे साथ आओ ना, आप करना चाहते हो मैं आपके साथ हूँ।
हम्म। अरे क्या बात,
मैंने ये दिशा रख ली क्योंकि उनको साथ में लेके उसके बिना ये संभव नहीं था।
सही में।
और बस तैयारी के साथ जुट गए। मैं आपको बताऊं, 30 मई 2021 को महाराष्ट्र के सातारा के नज़दीक फलटन पंढरपुर रोड पे हमने एक रोड का रिकॉर्ड किया। सुबह सात बजे पूजा विधिवत करके काम शुरू किया और 24 घंटे के अंदर हमने ऐसा रोड बनाया। रात को 9 बजे जब मैंने रोड माप लिया, हमारे लोगों का चल रहा था काम, मैं साइट पे था, तो वो जो अर्लियर वर्ल्ड रिकॉर्ड 25.54 किलोमीटर का, वो उन्होंने तोड़ दिया था रात को 9 बजे।
वाह,
और हमने रखा था 30 किलोमीटर का टारगेट। तो मैंने उनको बताया कि अभी 2-4 घंटे के अंदर हो जाएगा, बस 24 घंटे करने की ज़रूरत नहीं है, अपना 18 घंटे में हो जाएगा, आप रुक सकते हो ना। उन्होंने मन में लिया था, see my mind is everything.
ठान लिया था बिल्कुल,
उन्होंने मन में ठान लिया था कि काम करना है 24 घंटे। उन्होंने कहा कि सर 24 घंटे काम करके दिखाएंगे हम। और 24 घंटे के बाद जब बाद जब माप लिया रोड तो निकला 39.69 kilometre in a single day.
क्या बात, कमाल।
करीब करीब 160% ज़्यादा काम किया अर्लियर वर्ल्ड रिकॉर्ड जो था उससे।
तो इसका मतलब ये रिकॉर्ड नहीं था, ये जुनून था और ये अपने को बदलने की स्थिति थी, है ना?
हाँ सही है, सही है,
ये इसकी वजह से ये सब हो पाया। कमाल है, मतलब आप जब ठान लेते हो तो क्या कर सकते हो, मतलब आप, है ना?
बिल्कुल।
तो ये स्पिरिट, मतलब आपने जो, मतलब ये लोगों में भी आया होगा, लोगों से आया होगा ये रोड बनाने का, लेकिन ये स्पिरिट मेरे ख्याल से मूलभूत रहा होगा जो आपने शायद दिया है इन लोगों को, या जो आपका जो कल्चर है कंपनी का, तो मेरे ख्याल से ये आया है शिवाजी महाराज से, है ना?
हम्म, सही है, सही है।
तो ये शिवाजी महाराज आपके लाइफ में कैसे, क्योंकि हम भी जानते हैं शिवाजी महाराज के बारे में, लोग भी जानते हैं, बहुत कुछ पढ़ा है, देखा है, लेकिन आप इसको जिए हैं, आप इस इनके विचार, उनके जो ध्येय है उनको जिया है, ये कैसे आया और आप इसको कैसे इम्प्लाई करते हो आप इसमें?
को क्या है मुझे समझ में नहीं आता है वो कैसे रुचि मेरे मन में आ गई।
हम्म।
लेकिन मैं जब छोटा था ना, मेरे पिताजी वो भी छत्रपति शिवाजी महाराज के जीवन चरित्र के ऊपर काफ़ी काम किया। वो 19 साल के थे, पूना में आए थे। वो हमेशा मुझे बताते थे कि स्वर्गीय बाबा साहब पुरंदरे, जिसके बारे में जिक्र किया हमने, तो ये बाबा साहब के साथ मेरे अन्ना जी कहते थे हम उनको, वो जब यहाँ कॉलेज के लिए पूना में आ गए, दूर से, छोटे गांव से, अहमदनगर डिस्ट्रिक्ट जो शिरडी के नज़दीक है अभी, तो वहाँ से यहाँ पढ़ने के लिए आए, तब 18-19 साल के आयु में कुछ दोस्तों ने, उन्होंने, बाबा साहब थे, अन्ना जी थे, डॉक्टर प्रल्हाद गावड़े, इन लोगों ने साइकिल पे ये पूरे पुणे के आसपास के जो किले हैं, छत्रपति शिवाजी महाराज की तब हिंदवी स्वराज के हिस्सा थे, तो वो किले सारे के सारे उन्होंने देख लिए थे साइकिल पे।
हम्म। सारे फोर्ट्स, सारे, हाँ। हम्म।
उनके मन में भी तो बहुत प्रेम था, आस्था थी, प्यार था। मुझे पता नहीं वो कैसे मेरे <clears throat> मन में आ गया, लेकिन वो शुरू से ही
ये संस्कार वहीं से आ गए, मतलब शायद आपके पिताजी पिताजी से।
शायद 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 उसी की वजह से। और उसके बाद कॉलेज, कॉलेज के बाद मैं बाहर आ गया, बिजनेस करने लगा, इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर में काम करना चाहता था। उसके बाद वापस बाबा साहब पुरंदरी जी के साथ यहाँ उनका एक ड्रीम प्रोजेक्ट, उन्होंने एक सपना देखा यहाँ पूना के अंदर शिव सृष्टि का निर्माण, और उन्होंने मुझे साथ में ले लिया।
जी।
तो ईस्वी सन 2000 से मैं उनके साथ काम कर रहा था। तो वापस वो छत्रपति शिवाजी महाराज, उनका जीवन चरित्र, उनका विचार, वो मन में आ गया और बस उसका, आ, उसका पढ़ना, उसको समझना, वो वो चालू हो गया।
अब वो उभर रही है ना, अभी भी चल रहा है काम, जो कितने एकड़ में है ये काम?
वो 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 21 एकड़ में करीब करीब आज की तारीख में 438 करोड़ रुपयों की राशि उसमें लगने वाली है।
ओके।
उसका पहला चार हिस्सों में हमने बांटा उसको, चार हिस्सों में से पहला हिस्सा उसका पूरा हो गया। इसी साल 19 फरवरी 2023 को महाराज के जयंती के अवसर पर पहला हिस्सा माननीय अमित भाई शाह की उपस्थिति में, सीएम, डीसीएम, काफ़ी सारे लोग थे, छत्रपति शिवाजी महाराज के यहाँ के जो सातारा की गादी है वहाँ के राजा लोग वो भी आए थे, और लोगों के साथ सामने हमने उसका लोकार्पण किया। तो वो पहला हिस्सा बन गया है 55 करोड़ रुपए खर्चा करके।
अच्छा।
अब दूसरा हिस्सा चल रहा है उसका, और बाकी तीसरा और चौथा आने वाले सालों में पैसा इकट्ठा करना और वो पूरा करना। लेकिन वो सपना है, मैं वो पूरा किया बिने यहाँ से जाऊंगा नहीं, इस दुनिया को नहीं छोड़ूंगा।
I am मतलब ये तो आप मतलब आप को, कौन रोकेगा आपको? कोई रोक ही नहीं सकता ये सपने को, कोई रोक, ये तो मतलब होगा ही। अब हम ये बताइए कि ये जो पहला तो highway आपने किया, उसके बाद जो आपने वर्ल्ड रिकॉर्ड किया, जो गिनीज में गए, ये जो बड़ा हाई आपने जो किया highway, जो साढ़े चार दिन में आप कहते हैं, ये आप और आपके सरदारों ने, आपके मावड़ाओं ने ये किया कैसे, ये बताइए।
हम्म।
ये बहुत मतलब
ये ये हुआ ही है 2021 को जैसे ही ये वर्ल्ड रिकॉर्ड किया ना हमने, वो स्टेट के लिए किया था, वो राज्य मार्ग था, स्टेट highway था वो।
तो यहाँ काफ़ी उसमें चर्चा हो गई सोशल मीडिया में, क्योंकि वो वही सोशल मीडिया ही चलता था, बाकी क्या मीडिया चलता था तब, लोग तो मिलते नहीं थे।
जी बिल्कुल।
तो उसमें अप्रिसिएशन होने के बाद
और अगेन कोविड के बैकड्रॉप पे ये किया है, कोविड जब चल रहा था।
यस कोविड उस, उस उसी के बैकड्रॉप में।
ओके प्लीज।
तो उसके बाद मैं आपको एक दूसरी भी बात बता दूं, ये जब कोविड, मुझे पता नहीं ये कैसे मेरे मन में आ गए, लेकिन कभी हम सोचते हैं ना अपने समाज के बारे में, अपने लोगों के बारे में, देश के बारे में। मैं बताऊं आपको, 24 मार्च 2020 को माननीय प्रधानमंत्री जी ने लॉकडाउन डिक्लेयर किया भारत के अंदर। 15 दिन आप, मैं, पूरी दुनिया घर में बैठी थी। टीवी पे वो सब चल रहा था, टीवी के ऊपर वो निगेटिव न्यूज़, और उससे फिर वो निगेटिव नकारात्मकता बढ़ती गई। 2020 को अप्रैल महीने में 15 दिन के बाद 10 अप्रैल को मैंने रात की न्यूज़ देखी और मेरी पत्नी जो है, मोहना उसका नाम है, उससे मैंने बात कर ली रात को, मोहना ये अकेला गवर्नमेंट कुछ नहीं कर पाएगी, अगर लोगों के साथ अपने को रहना है तो बस अपने को ही कुछ कंट्रीब्यूशन देना चाहिए। ताकि मेरे 1200 लोगों को मैंने तब भी अपील किया कि आप जाओ मत, क्योंकि आधे से ज़्यादा ऊपर लोग महाराष्ट्र के बाहर, यानी मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार, बंगाल, ओडिशा, तमिलनाडु, कर्नाटक, वहाँ से थे। अगर वो जाते पब्लिक ट्रांसपोर्ट से तो वो इन-, इन्फेक्ट हो जाते थे। वहाँ घर पे जाके उनकी बीवी, बच्चों और माँ पिता को इन्फेक्ट करते थे।
परिवारों को।
इसलिए उनको बोला कि आप मत जाओ, आपको पूरी व्यवस्था के साथ हम लोग रखेंगे, उसका कोई चार्ज नहीं रहेगा, आपके खाने की रहने की पूरी व्यवस्था। और यहाँ तक मैंने कहा था कि ये करने के बाद भी अगर आप नहीं जाते हो तो 100% आपका सैलरी जो है, पेमेंट, वो आपके अकाउंट में मैं डाल दूंगा। और किया वो 85% लोग मेरे साइट पे वैसे ही रहे थे। ये करने के बावजूद मैंने सोचा कि नहीं, कुछ हमें भी करना चाहिए कंट्रीब्यूशन। बस 11 अप्रैल को ये नकारात्मक न्यूज़ चैनल पे न्यूज़ सुन सुन के सुन सुन के इतने निगेटिव हो गए। और 11 अप्रैल को यहाँ के जिलाधिकारी जो है, कलेक्टर साहब पूना के, उनको फ़ोन किया और उनके हाथ में मैंने पीएम केयर को 1 करोड़ रुपए और सीएम फंड को 50 लाख रुपए का चेक दे के आ गया।
हम्म
तभी थोड़ी शांति लगी मुझे। फिर भी इसके बाद जो नकारात्मकता थी वो तो चलती रही। उसके बाद एक रिकॉर्ड हुआ, उसके बाद जब रिकॉर्ड हुआ, उसकी चर्चा हुई, तो गडकरी साहब ने मुझे नागपुर में बुला लिया।
हम्म
वो दिसंबर 2021 में उन्होंने कहा कि जगदीश, काम अच्छा किया आपने, स्टेट के लिए किया, देश के लिए क्या करना चाहते हो, कुछ करने की सोच है? एनएचआई के लिए क्या करोगे, क्षेत्र के लिए, लोगों के लिए क्या करोगे? तभी अनएक्सपेक्टेड ये उनका सवाल था, इसलिए मैंने उनको कहा कि सर मैं आपको एक बता दूं, मैंने कुछ सोचा नहीं है, लेकिन ऐसा कुछ करके दिखाऊं कि आप भी और पूरा देश गौर से कहेगा कि ये भी भारत में हो सकता है। और बस सोच में लग गया। दो महीने सोच रखी, लोगों से बात करते रहा और फिर सोच लिया कि नेशनल highway जो पूरब और पश्चिम को जोड़ता है देश के, सूरत से लेके कैलकाटा तक, उसके ऊपर अमरावती और अकोला के बीच जो विदर्भ रीजन में आता है, उस नेशनल highway पे हम एक Guinness World Record बनाएंगे।
ओके।
और फिर सोच रखी, परस्यू किया Guinness World Record वालों को। लंदन में तो वो पहले भारत में कुछ हो रहा है तो वो रिस्पॉन्स भी देने के लिए तैयार नहीं, लेकिन छोड़ा नहीं हमने, हम उसका परसिवरेंस करते रहे, पूछते रहे।
क्या?
उन्होंने कहा कि एक Guinness World Record हुआ है। मैंने बोला क्या हुआ है?
हाँ।
मैंने कतार में हुआ है। कतार में वो वर्ल्ड कप हुआ था ना, उसकी वजह से काफ़ी काम चल रहे थे।
हाँ।
उन्होंने कतार में क्या हुआ है? कतार में एक रोड का फ्लेक्सिबल पेवमेंट के बिटुमिनस रोड का world record, Guinness world record हुआ है। वो they did continuously laying of 25.27 kilometer of a bituminous concrete road in 242 hours. That was a Guinness World Record made in the year 2019 in the month of February 27.
Okay.
तो बस मैंने लोगों के सामने वापस शर्त रख ली, देखो क्या करना है। बोले नहीं ये तोड़ने की बात चल रही है सर, तो जरूर तोड़ेंगे अपने कंपनी के लिए, अपने लिए, अपने देश के लिए। मैंने कितना बनाएंगे? मेरा एक साथी बैठा था, तो वो उसने तुरंत कह दिया सर पचहत्तर किलोमीटर करते हैं। क्यों पचहत्तर? मैंने बोला पचहत्तर क्यों? वो बोला कि आज़ादी का अमृत महोत्सव, देश को आज़ाद होते हुए पचहत्तर साल हो गए, पचहत्तर किलोमीटर करेंगे।
ओ,
उस जो मन में बैठा था ना पचहत्तर साल, दिल से मैंने हाँ कर दिया।
दिल, दिल से निकली ऐसी।
और पाँच मिनट के अंदर पता चला अरे मैंने किस चीज़ के लिए हाँ कर दी, <laughs> पच्चीस से पचहत्तर, असंभव वाली बात है। लेकिन अब बोला है तो करके दिखाना है, पीछे नहीं हटेंगे। और बस तय किया फरवरी में चार महीने तक माइक्रो प्लानिंग, मैक्रो प्लानिंग की। अब देखो आपका जो सवाल है ना, वहाँ मैं आता हूँ। तो वहाँ हमेशा एक ऐसा कुछ काम करने के लिए कोई सोच लोगों के, साथीदारों के मन में डालनी चाहिए।
If you want to conquer the world, it is very much possible if you can conquer your mind. ये mind is your greatest friend and worst ever enemy. उसको अगर कॉन्कर करते हैं आप, मन में उसको अगर आप कंट्रोल लाते हो ना, तो कॉमन मैन भी, सामान्य मानुस भी कुछ भी कर सकता है। कैसे? ये मेरे साथी 728 लोग, ड्राइवर से लेके हेल्पर से लेके मेरे ऑफिसर्स, इंजीनियर्स और मुझ तक, उसमें से तो कई लोग ड्राइवर और अनपढ़, लेकिन उनके मन में विचार डालने के लिए एक कोई थीम होनी चाहिए। मैंने सोच लिया, छत्रपति शिवाजी महाराज का जीवन चरित्र, उसके सिवा और क्या अच्छी थीम हो सकती है। और बस उनकी छोटी छोटी टुकड़ों टुकड़ों में मैंने स्टोरीज बना दी और इनको कहने लगा। इनको ये मैंने शुरुआत करी कहने के पहले इस रोड के बीचों बीच हमारा जो हेड ऑफिस था, साइट ऑफिस था, कैंप ऑफिस था, वहाँ एक वॉर रूम बना दी। उसको नाम दिया जावली।
अयो, जैसे
क्यों जावली? क्यों जावली को वहां से शुरुआत करनी चाहिए जहां सोच होने वाली है।
हाँ, जावली मतलब जैसे शिवाजी महाराज महाराज की वो जो वॉर रूम होती थी जहाँ पे सारे वो
हाँ, राइट राइट। और वो जावली यानी एग्जैक्टली gorilla guerrilla war strategies, warfare strategies.
स्ट्रैटेजीज बनाते थे, वो guerrilla war strategies and all.
और वो इतनी यानी सबको जानने लायक ऐसी स्टोरी है कि अफजल खान जब तब साढ़े तीन सौ चार सौ साल पहले महाराज के हिंदवी स्वराज पे चलकर आ गया था बीजापुर से, लाखों की सेना, महाराज हजारों में, तो वो उन्होंने सोच लिया कि उसको ये वॉरफेयर स्ट्रैटेजी जो है, गोरिल्ला वॉरफेयर स्ट्रैटेजीज, उसके साथ ही मारना पड़ेगा। इसलिए उन्होंने ऐसा रूप लिया कि मैं बहुत डरा, बस, और उन्होंने उसको जावली में ला, लाके मारा।
बल से नहीं युक्ति से मारो जी।
इसीलिए इस वॉर रूम को हमने जावली नाम रखा और वहाँ सोच रखी और लोगों को कहने लगा, देखो तब छत्रपति शिवाजी महाराज ने हिंदवी स्वराज का निर्माण किया। कौन थे उनके साथ? उनके साथ थे उनके मावलाज, जो जान की बाजी लगाने के लिए तैयार थे। आपको वो तैयारी रखनी है। उनके साथ शस्त्र क्या थे? उनके साथ तब के शस्त्र थे हाथी, घोड़े, तलवार, भाला।
अपने पास क्या है? मैंने उनको कहा कि मेरे साथ आप सभी 728 लोग मेरे साथियों, आप छत्रपति शिवाजी महाराज के मावलाज हैं, हम सब मावलाज हैं। और आपके पास शस्त्र क्या है आज की तारीख में? शस्त्र है ये hot mix plant, tandem roller, excavators, Hyva tippers, ये रोड रोलर्स, और इनके साथ अपने को रणभूमि पे काम करना है। और ये अपनी रणभूमि यानी ये 75 किलोमीटर का रास्ता।
तो मतलब ऐसे शस्त्र चलाना है जो पहले कभी चलाया नहीं है और किसने कभी सोचा नहीं है, उस तरह का वो आपको शस्त्र वही है, इक्विपमेंट्स तो वही है, लेकिन आपको चलाना आपके यहाँ से है, है ना?
सोच बिल्कुल वही <laughs> होना चाहिए।
Yes sir.
मेरे लोगों को मैं छत्रपति शिवाजी महाराज की छोटी-छोटी स्टोरियाज जो है, जो घटी थी तब सच्ची स्टोरियाज मैंने बतानी शुरू कर दी, और उससे इन लोगों का इतना हौसला बुलंद हो गया कि तीन जनवरी, तीन जून को जब ये काम शुरू करने वाले थे हम, 75 किलोमीटर का Guinness World Record का पहली बार हो रहा था देश के अंदर, उसके पहले दिन 2 जून को मैंने शाम को सभी लोगों को, 728 लोगों को इकट्ठा करते हुए एक आखिरी उनके साथ बात करने की बात रखी। जब मैं बात करने लगा और कल से अपने को मैंने उनको यही कहा कि कल ये Guinness World Record शुरू हो रहा है, हमारे ऊपर Guinness World Record की टीम जो लंदन में बैठी है, उन्होंने 8 लोगों की टीम, एक्सपर्ट्स की टीम भेजी है एक शिफ्ट के लिए। 3 शिफ्ट में काम चलेगा, 24 लोग उनके आए हैं, 2 और 2 4 कैमरा आगे पीछे से, एक ड्रोन कैमरा। क्यों? क्योंकि उनकी Guinness World Record वाले जो लंदन के लोग हैं, उनकी एक कंडीशन थी, you should execute this world record without a break of single second,
Continuously 5 दिन जो भी है मतलब वो बनना चाहिए।
complete पढ़ना चाहिए।
ओ
मैंने बोला कि अगर रुक जाता है तो मशीन है, तो बोले कि we will simply de recognise your Guinness World Record, that's it is as simple as it is.
हम्म, ऐसा सिंपल। ओ
तो वो एक चैलेंज था हमारे ऊपर कि
मतलब आदमी को तो मतलब समझ सकते हैं मशीन भी नहीं रुकनी चाहिए।
ये सही है।
ओ हाँ,
वो जर्मन मशीन थी, तो मैंने जर्मन लोगों को बुला लिया, विजन कंपनी के टॉप अथॉरिटीज़ को। ओगले का वो पेवर था, वो 125 घंटे चलना चाहिए। मैंने उनको बोला देखो Guinness World Record ये ब्रिटिश है, मशीन आपकी जर्मन है और जर्मनी और ब्रिटिश के बारे में आप अपने को कुछ कहने की ज़रूरत ही नहीं है। तो मैंने बोला ये गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाना है तो आपका मशीन चलना चाहिए, आप लिख कर दे दो मुझे 125 घंटे मेरा मशीन चलेगा। उन्होंने लिख कर दिया और पूरी टीम रखी वहाँ उन्होंने, पूरी ताकत के साथ ये करना चाहेंगे हम।
हम्म। हम्म। हम्म।
उन्होंने 8 लोगों की टीम गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड ने जो रखी थी या वहाँ 2 highway एक्सपर्ट्स, 2 क्वालिटी एक्सपर्ट्स, 2 सीनियर एडवोकेट्स और 2 टाइम कीपर्स, ऐसे 8 लोगों की टीम रखी थी।
ओह, ओके।
और 8 घंटे का रिकॉर्डिंग लंदन में जा रहा था, उसका इवेल्युएशन हो रहा था कि यहाँ ये राजपथ वाले कहीं रुक ना गए, कहीं डी रिकॉग्नाइज करने की ज़रूरत ना पड़े।
हम्म।
और ये किया हमने 3 जून, आप जानते हो अपने यहाँ बारिश आती है, it's a monsoon season, pre monsoon season.
हम्म। हम्म।
वहाँ तब अमरावती अकोला में हम लोग काम कर रहे थे, वहाँ का टेम्परेचर था 47 डिग्रीज टेम्परेचर।
ओ,
47 डिग्रीज टेम्परेचर के अंदर लेइंग करना है बिटुमिनस कंक्रीट का।
वाह,
The laying temperature of that bituminous concrete was 150 degree centigrade और उसमें काम करना था।
वाह रे,
ये जब हमने पहली सोच रखी, बिल्कुल,
तप तप तपती हुई जमीन ऑलमोस्ट। ओ,
और जब ये हमने सोच उनके सामने रखी तो एनएचआई वाले, National Highway Authority of India, independent engineers और ये कहने लगे कि नहीं करने देंगे। मैंने क्यों नहीं करने देंगे? बारिश का और डांबर का 36 का आंकड़ा एक दूसरे का पटता नहीं है, जमता नहीं है। तो बोले कि अगर बारिश आ जाती है तो ये पूरा रोड ख़राब हो जाएगा। मैंने बोला 2 किलोमीटर का मैंने पॉलीथीन पेपर लाया है, प्लास्टिक पेपर, वो बिछा देंगे अगर बारिश आती है, और साइड से बारिश का पानी अगर अंदर चला गया तो? मैंने बोला तो नहीं जाने देंगे। सुनने के लिए तैयार नहीं थे, क्या करे। मैंने बोला एड मिक्सचर्स लाए, सब कुछ लाए ना। मैंने बोला ये सब छोड़ दो, I am a civil engineer, मैं टेक्निकल हूँ। उनके साथ काफ़ी चर्चा करने की कोशिश की, मानने के लिए तैयार ही नहीं।
हम्म।
फिर मैंने उनको बोला ये सब बाजू रख दो, हमने ये एक अमेरिकन फोरकास्ट साइट एक्यूवेदर उसको फॉलो किया है 4 महीने से। उन्होंने कहा है कि बारिश नहीं आएगी ये 3 जून से 7 जून के बीच में। उन्होंने कहा, कितना परसेंटेज, वो चालू थे <laughs> वो बोले परसेंटेज क्या है उसका, वो सही था। फोरकास्ट साइट ने कहा 70% बारिश की ना आने की हाँ, नहीं है, लेकिन वो बोले 30% का क्या?
गुंजाइश नहीं है। हाँ।
<laughs> मैंने बोला आ सकता है, पता नहीं, इसीलिए तो ये सब करके रखा है। नहीं, नहीं करने देंगे। मैंने बोला ये टेक्निकल बाजू रखो, चलो आओ मेरे सामने। एक उसके पीछे फिलोसॉफी है, तो इसके पीछे फिलोसॉफी क्या हो सकती है?
हाँ।
मैंने बात तो करेंगे, आओ तो सही।
हम्म।
बैठे हम, मैंने बोला देखो ये प्री मानसून सीजन है, यहाँ अपने यहाँ महाराष्ट्र के अंदर वो मानसून आ जाता है, मृग नक्षत्र उसको बोलते हैं, वो आ जाता है 7 जून को। प्री मानसून की वजह से बारिश हो सकती है। तो ये मृग नक्षत्र जो है ना, ये देवता जो है, मृग देवता, बारिश की देवता, तो उसका धनी कौन है? मैंने बोला राजा कौन है? मैंने कौन? राजा इंद्रदेव। मैंने हाँ। तो मैंने बोला राजा इंद्रदेव को मैंने प्रार्थना की है, अरे राजा मैं ये गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने जा रहा हूँ, वो बनाने जा रहा हूँ आपके राजधानी से, उसकी राजधानी है अमरावती, ये अपना विदर्भ का भी अमरावती है।
जी।
<laughs> तो मैंने उनको प्रार्थना की कि मैं वहाँ से बनाने जा रहा हूँ, कृपा करके 5 दिन के लिए इन 75 किलोमीटर के अंदर बारिश ना आने दे। बोले कुछ भी कहते हो वो कैसे सुनेगा? मैंने उसके लिए भी एक फिलोसॉफी है ना। क्या? मैंने बोला कि मृग देवता यानी बारिश की देवता वो 7 जून से शुरू हो जाती है, मृग नक्षत्र यहाँ 7 जून को आ जाता है, उसका राजा है इंद्रदेव। मेरा जन्म हुआ है 7 जून को, तो मैं इंद्रदेव का ही पुत्र हूँ। <laughs> तो पुत्र के नाते मैंने उसको प्रार्थना की कि अब आने मत दे। तो उन्होंने हाथ जोड़ लिया आखिरी में और कहा सही।
वो ये सही में की थी प्रार्थना?
और ये मैंने, मैं आपको बताऊं, 2 तारीख को एक दिन पहले लोगों ने भी, मेरे लोगों ने मुझे पूछा कि सर ये बारिश आई तो क्या, यही उदाहरण मैंने उनके सामने रखा।
अच्छा, ओके।
मैं आपको बताऊं, गीता में कहा लिख के रखा है कि 200% कर्म करो, फल की अपेक्षा मत करो, वो अपने आप आ जाएगा।
ओके।
यही सिखाया अपने पुरखों ने हमें। तो बस छत्रपति शिवाजी महाराज ने यही लिख कर रखा है। तो इसलिए मैं आपको, मजे की बात तो आगे है। तो आखिर में इन्होंने हाथ जोड़ लिए, बोले क्या अब तुम्हारे सामने क्या कहे, जाओ तुम्हें करना ही है ना, तय किया है तो करो, अभी पूछो मत। बस जुट गए पूजा के साथ। 3 जून को सुबह सात बजकर सत्ताईस मिनट को काम शुरू हुआ। साढ़े चार दिन के अंदर, 5 दिन के अंदर मैं आपको बताऊं, एक बाजू अमरावती, दूसरे बाजू अकोला, मेजर सिटीज।
या
अमरावती में उन 5 दिनों के अंदर शाम को 3 बार घनी बारिश हुई, प्री मानसून शावर।
ओके।
और अकोला में 2 बार घनी बारिश हुई शाम को।
हम्म।
लेकिन इन 75 किलोमीटर के ऊपर एक बूंद नहीं, बूंद। और जब ये 7 जून को शाम को 5 बजे काम खत्म हुआ, उन्होंने माप लिया, लंदन से एडजुडिकेटर गिनीज वर्ल्ड के टीम से आया था, उन्होंने माप लिया, जान लिया ये काम पूरा हुआ है। 8 जून को धुआंधार बारिश, धुआंधार।
वाह,
अब क्या कहे, when there is a will there is a way.
there is a way. या
I believe in that.
Sir अगली बार ना हमको बारिश चाहिए होगा तो आपको बुला लेंगे हम। <laughs> कई जगहों पे जहाँ बारिश नहीं होती वहाँ पे आपको <laughs> बुला लेंगे कि आप लाओ बारिश भाई यहाँ पे। No but this is amazing. So ये फाइनली ये हो गया आपका, ये राजपथ आपका बन गया, कमाल।
Rajpath बन गया, यस।
मतलब ये कोविड के बैकग्राउंड में इतना सारा मतलब ज़िद्दी और इतना जुनून के साथ आपने सबने जो किया है और देश को जो आपने आपका नाम जो ऊपर ले आए हैं वो कमाल है। और ये आपका स्पिरिट मेरे ख्याल से बचपन से रहा है, क्योंकि ऑब्वियसली मेरे ख्याल से जो भी मैंने सुना है, हाँ,
लेकिन मैं इसके इसके पहले एक मैं बता दूं, ये किया है मैंने कुछ नहीं किया, किया है मेरे लोगों ने।
हम्म,
मैं उनके साथ था वहाँ, 728 लोगों की टीम ने, जिनको मैं कहता हूँ कि मेरे सरदारों, <laughs> मेरे मावलाओ, इन्होंने दिन रात जाग के ये किया।
बिल्कुल बिल्कुल, ये तो बिल्कुल सही,
इसीलिए जब ये हुआ, गडकरी साहब ऑनलाइन आ गए, उन्होंने कॉन्ग्रेचुलेट किया और उसी दिन उनके हाथ से ये गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड देश को समर्पित किया हमने राजपथ की तरफ से कि 75 साल हो गए देश को आज़ाद हुए, तो ये देश के लिए समर्पित। और उसी दिन 728 लोगों के सामने कहते हुए मैंने उनको कहा कि आपकी याद में इसी रोड के ऊपर एक ऐसा टावर कुछ बांधेंगे या खड़ा करेंगे जिसमें तुम्हारी ज़िंदगी भर याद रहेगी। और वही मैंने सोचा, जिस संविधान के ऊपर अपना देश खड़ा है, 10 प्रिंसिपल्स है डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर जी ने लिखे हुए, वो 40 फीट टावर उस 10 प्रिंसिपल्स के साथ, पंखों के साथ एक डिज़ाइन बनाया और वहाँ बड़ा प्लेटफॉर्म किया है। उस प्लेटफॉर्म के ऊपर वो अभी बन गया है, उसका लोकार्पण होने जा रहा है इसी महीने में, 25 नवंबर को गडकरी साहब आ रहे हैं।
क्या बात,
और उस प्लेटफॉर्म के ऊपर इन 728 लोगों का नाम ग्रेनाइट में डाल के वो परमानेंटली वहां लगा रहा हूं मैं।
क्या बात है सर। इसी को बड़प्पन कहते हैं, क्योंकि ये बड़ा टास्क तो कर लिया, लेकिन जिनकी वजह से हुआ है उनको आपने मतलब अमर कर दिया, एक तरह से उनको अमर कर दिया।
They deserve it.
They deserve it, obviously they deserve.